हेलो दोस्तों, ITI easy electrician YouTube channel में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है वायरिंग सिस्टम से। आज के इस वीडियो में वायरिंग सिस्टम के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर कराए जाएंगे, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। तो दोस्तों, यदि ये टेस्ट सीरीज आपको पसंद आ रहा है तो रेगुलर वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक में है, घरों में किस प्रकार की विद्युत का प्रयोग किया जाता है? ए है एसी, बी डीसी, सी है एसी और एवं डीसी दोनों, डी है ये सभी सत्य हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, घरों में एसी का सप्लाई का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है दो नंबर में, थ्री फेज के लिए कितना वोल्टेज रखा जाता है? ए है सौ बटे एक सौ चालीस वोल्ट, बी है दो सौ बीस, दो, दो सौ बीस बटे दो सौ वोल्ट, सी है दो सौ बटे तीन सौ वोल्ट और डी है चार सौ बटे चार सौ चालीस वोल्ट का। तो थ्री फेज में इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, चार सौ बटे चार सौ चालीस वोल्ट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट तीन नंबर में कह रहा है सिंगल फेज सर्किट कितने वोल्टेज पर जोड़ा जाता है? तो इसका ऑप्शन ए है 220 वोल्ट, बी है 320 वोल्ट, सी है 440 वोल्ट, डी है 100 वोल्ट। तो सिंगल फेज कह रहा है तो सिंगल फेज में होता है 220 वोल्ट पे जोड़ा जाता है। तो इसका right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट है चार नंबर में, निम्नलिखित में कौन वायरिंग कनेक्शन अधिक सस्ती होती है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला question. A tree system, B distribution board system, C A और बी दोनों, और डी इनमें से कोई नहीं। तो चार नंबर का राइट आंसर होगा option number A, tree system. Tree system जो है अधिक सस्ती होती है। पाँच में है, किसी भी वायरिंग के प्रकार को जानने के लिए किन बातों पर ध्यान देना चाहिए? इसका ऑप्शन है ए टिकाऊपन, बी सुरक्षा, सी मूल्य और डी ये सभी सत्य हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ये सभी सत्य हैं। टिकाऊपन के लिए टिकाऊपन भी होना चाहिए, सुरक्षा और मूल्य, दाम भी कम होना चाहिए। तो सभी सत्य हैं। नेक्स्ट है छः नंबर में कह रहा है, किसी भी वायरिंग के प्रकार को सोचने के लिए निम्नलिखित में किन बातों पर ध्यान देना चाहिए? ए एसेसिबिलिटी, बी दिखावट, सी मूल और डी है ये सभी सत्य हैं। तो छः नंबर का भी हो जाएगा राइट आंसर डी, ये सभी सत्य हैं। नेक्स्ट है सात नंबर में है, क्लीट वायरिंग के में किस प्रकार के तार का प्रयोग किया जाता है? ए है पीवीसी, सी है वी आई आर और सी में है कि ए और बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्लीट वायरिंग में दोनों का प्रयोग किया जाता है, पीवीसी और वीआईआर। पीवीसी हो जाएगा पॉलीविनाइल क्लोराइड और वीआईआर का हो जाएगा वेल्केनाइज्ड इंडियन रबड़। तो इसका राइट आंसर सी होगा सात नंबर का। नेक्स्ट देखते हैं आठ में, केसिंग कैपिंग में प्रयुक्त खांचों का साइज होता है। ए है अड़तीस एम एम गुने पंद्रह एम एम, बी है इक्यावन एम एम इंटू गुने उन्नीस एम एम, सी है चौंसठ एम एम गुने उन्नीस एम एम और डी है ये सभी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन अधिक समय तक चलती है? तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कौन सी वायरिंग अधिक समय तक, लंबे समय तक चलेगी? तो ए है क्लीट वायरिंग, बी में है केसिंग कैपिंग वायरिंग, सी में ए और बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जो है केसिंग कैपिंग वायरिंग जो है अधिक समय तक चलती है, लंबे समय तक यूज किया जा सकता है इसका। और क्लीट वायरिंग जो है ये टेम्प्रोरी बेस पे इसको किया जाता है। नेक्स्ट है देखते हैं दस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा सस्ती वायरिंग है? ए है क्लीट वायरिंग, बी है केसिंग कैपिंग वायरिंग, सी है ए और बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो दस का राइट आंसर होगा option number A, cleat wiring जो है सस्ती वायरिंग होती है और टेम्प्रोरी भी होता है ये। नेक्स्ट है ग्यारह नंबर में है, निम्नलिखित में किस वायरिंग की दक्षता अधिक होती है? ए है केसिंग कैपिंग वायरिंग, बी है क्लीट वायरिंग, सी है ए और बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो ग्यारह नंबर का राइट आंसर होगा option number A, casing capping wiring. इसकी दक्षता अधिक होती है केसिंग कैपिंग की और ये लंबे समय तक इसका यूज भी होता है।
नेक्स्ट है, सुंदर वायरिंग है। कौन सा वायरिंग का प्रकार है जो कि सुंदर है? ए है क्लीट वायरिंग, बी है केसिंग कैपिंग वायरिंग, सी है ए और बी दोनों, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जो है केसिंग कैपिंग वायरिंग जो है ये इसकी देख, देखने में ये सुंदर लगती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में किस वायरिंग में टीक की लकड़ी की पट्टियों का प्रयोग होता है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये तेरह नंबर जो है ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसका देख लेते हैं। ऑप्शन है cleat wiring, B casing capping wiring, C है C T S T R S wiring और डी है इनमें से कोई नहीं। तो तेरह का हो जाएगा option number C, C T S और T R S wiring. Next है, आग, नमी और चोर से सुरक्षित केबल है। A L C C wiring, B C T S wiring, C है टी आर एस वायरिंग और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, L C C wiring. इसको लेड कवर्ड केबल भी कहते हैं, लेड कवर्ड केबल इसका फुल फॉर्म हो गया। नेक्स्ट है, नमी, धूप व वर्षा वाली जगहों पर प्रयोग की जाती है। ए है L C C wiring, B है C T S wiring, C है टी आर एस वायरिंग, इनमें से कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा option number A, L C C wiring को। इसका नमी, धूप, वर्षा वाले जगहों पर इसका यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है, वायरिंग के डिस्ट्रीब्यूशन के दो ढंग हैं, ट्री व एक तो ट्री है और दूसरा कौन सा है? True, B D B, C A और बी दोनों, और इनमें से कोई नहीं। तो सोलह का राइट आंसर हो जाएगा option number B, D B. D B का मतलब है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, दोनों होते हैं, ट्री भी होते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी होते हैं। नेक्स्ट है सत्रह नंबर में, ट्री वायरिंग के लिए निम्नलिखित में कौन सही है?
ए है यह सस्ती विधि है, बी इस उपकरण को पूरी वोल्टेज नहीं मिलती है, सी है इस सर्किट में फ्यूज अलग-अलग जगह पर होती है, और डी है उपयुक्त सभी सत्य हैं। तो सत्रह नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी सही हैं। ये सस्ती भी होती है, इस उपकरण को पूरी वोल्टेज नहीं मिलती है और यह हर सर्किट में फ्यूज अलग-अलग जगह पे इसके लगाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड सिस्टम के लिए निम्नलिखित में कौन सही है? ए इसके दोष आसानी से ढूंढ सकते हैं, बी यह देखने में अच्छा लगता है, सी है यह ट्री सिस्टम से महंगा पड़ता है, डी है उपयुक्त सभी सत्य हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी सही है। ये महंगा भी है, इसमें दोष आसानी से ढूंढ सकते हैं, देखने में अच्छा भी लगता है, सभी है, महंगा भी है। नेक्स्ट है टी कनेक्शन विधि के लिए कौन सही है? तो इसमें कम पावर खर्च होता है, यह देखने में सुंदर लगता है, इसमें तार कम खर्च होते हैं, उपयुक्त सभी सत्य है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी सत्य हैं। तो टी कनेक्शन जो होते हैं वो टी टाइप के दिखते हैं और इसमें ज्वाइंट जो है इसमें वोल्टेज ड्रॉप नहीं होता इस कनेक्शन में, इस तार को दोनों तरफ से जोड़कर लगा दिया जाता है, एक टी कनेक्शन होता है। तो इसमें पावर खपत कम होता है, देखने में भी सुंदर होता है। इसको सीलिंग रोज जगह में घर के वायरिंग में इसका यूज होता है टी कनेक्शन का। नेक्स्ट है लूपिंग सिस्टम के लिए सही है। ए इसमें जोड़ कम होते हैं, बी वायरिंग का इंसुलेशन अच्छा होता है, सी तार अधिक खर्च होता है और डी है उपयुक्त सभी सत्य हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी सत्य हैं। नेक्स्ट है क्लीट वायरिंग के लिए कौन सही है? ए है कम समय तथा कम मजदूरी लगती है, बी है कम मूल्य लगता है, सी है कम लाइफ है और डी उपयुक्त सभी सत्य हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी सही हैं। क्लीट वायरिंग जो है टेम्प्रोरी वायरिंग भी इसको कहते हैं, इसका मूल्य कम लगता है, लाइफ भी कम होती है। नेक्स्ट है एक तीन फेज तुल्यकालिक मोटर में बारह ध्रुव हैं और यह 440 वोल्टेज 50 हर्ट्ज आपूर्ति में कार्य करती है, तो मोटर की गति क्या होगी? ए दिया है 500 आरपीएम, बी 750 आरपीएम, सी है 1500 आरपीएम, डी है 1000 आरपीएम। तो इसका स्पीड होता है, गति पूछ रहा है तो एन का क्या हो जाएगा, स्पीड का हो जाता है कि F into one twenty by पोलो की संख्या जो होती है पी, तो फ्रीक्वेंसी दिया है पचास इंटू एक सौ बीस बटे पोलो की संख्या कितना दिया है, बारह पोल, यहाँ बारह पोल दिया है, बारह। इसको सॉल्व करिए कितना है, बारह से दस बार में जाएगा, पाँच सौ है तो पाँच सौ पचास है गुने ये दस तो पाँच सौ हो जाएगा, पाँच सौ आर पी एम पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पाँच सौ आर पी एम पर गति घूमेगी। नेक्स्ट है तेईस नंबर में, एक थ्री फेज लोड संतुलित रहते हैं यदि सभी तीनों फेज के डैश समान हो, क्या समान होंगे? ए प्रतिबाधा, बी में दिया है शक्ति गुणांक, सी दिया है प्रतिबाधा और शक्ति गुणांक, डी उपयुक्त में कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रतिबाधा और शक्ति गुणांक दोनों समान होंगे। नेक्स्ट है, एक सिंगल फेज प्रेरणी मोटर में गति संवेदी अपकेंद्री स्विच कहाँ जुड़े होते हैं? ए मुख्य कुंडली के साथ समानांतर में, बी दिया है मुख्य कुंडली के साथ श्रेणी क्रम में, और सी दिया आरंभिक कुंडलन के साथ श्रेणी क्रम में, और डी दिया आरंभिक कुंडलन के साथ समानांतर क्रम में। तो सिंगल फेज प्रेरणी मोटर में तो अपकेंद्री स्विच को कहाँ लगाते हैं? तो स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ लगाते हैं इसको। जब मोटर पचहत्तर परसेंट स्पीड पकड़ लेती है तो ये अलग हो जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा आरंभिक कुंडली के साथ श्रेणी में, स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ इसको श्रेणी में लगाते हैं। नेक्स्ट है, ये लास्ट है आज का क्वेश्चन, थ्री फेज प्रेरणी मोटर के घूर्णन की दिशा को उल्टी दिशा में किसके द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है?
ए दिया है मोटर के पुनः कुंडलन से, बी दिया है किसी भी फेज के संग्रह, एक संग्रह को जोड़कर, सी दिया है किसी दो फेज के संयोजन के आंतरिक परिवर्तन से, और डी दिया है सभी तीनों फेजों के संयोजन के आंतरिक परिवर्तन से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, किसी दो फेज के संयोजन के आंतरिक परिवर्तन से इसके घूमने की दिशा को चेंज किया जा सकता है, उल्टा जा सकता है, बदल सकते हैं। तो दोस्तों ये थे वायरिंग सिस्टम के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसे ही रेगुलर वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।